दोस्तों क्या आप जानते हैं कि 25 तक दुनिया की दोतिहाई आबादी पानी के तनाव में हो सकती है यह एक परेशान करने वाला सच है है ना और फिर भी यह एक ऐसा है जिसका हम वैश्विक पानी की कमी के इस यूग में सामना कर रही है दुनिया जैसा की हम जानते हैं सूख रही है हमारा ग्रह हमारे सौर मंडल का नीला गहना अपने ताजे जल संसाधनों को खतरनाक दर से कम होते देख रहा है यह केवल दराने की रणनीती नहीं है बलकि वैज्ञानिक अनुसंधान और डेटा द्वारा समर्थित एक कठिन वा रहा है यह सिर्फ पीने के लिए पर्याप पानी नहीं होने के बारे में नहीं है या स्नान के बिना एक दिन की असुविधा के बारे में नहीं है पानी की कमी के नहितार्थ दूरगामी है जीवन के हर पहलू को प्रभावित करते हैं जैसा की हम जानते हैं इस पर विचार कर क्रिशी जो हमें हमारे द्वारा खाये जाने वाले भोजन के साथ प्रदान करती है पानी पर बहुत अधिक निर्भर है जब पानी दुरलब हो जाता है तो फसले विफल हो जाती है जिससे भोजन की कमी हो जाती है उत्पादन के लिए पानी पर निर्भर उद्योगों को प्रभाव पड़ता है। पांई की कमी सिर्फ एक मानविय समस्या नहीं है यह ग्रहों की समस्या और सामाजिक नहितार्थ के पानी की कमी सामाजिक अस्मानता को बढ़ाती है. सबसे गरीब और सबसे कमजोर समुदायों को सबसे अधिक प्रभावित करती है. सच तो यहाँ है कि जल ही जीवन है. यहाँ एक संसाधन है जिसे हम अक्सर हलके में लेते हैं, लेकिन एक जो हमारे अस्तित्व और हमारे ग्रह के अस्तित्व के लिए आवश्चक है तो हम इसके बारे में क्या कर सकते हैं? इसका जवाब संदक्षण में नहित है मैं Green Club के समन्वेब Dr. Aim in Surva से मानिय श्री अन्ना साहेब दांगे कॉलेज हाथ कणंग ले और इस वीडियो में हम पानी की बचत तक्नीकों का पता लगाएंगे जिनें आप आसानी से अपनी दिन्चर्या में शामिल कर सकते हैं दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें साथियोग पानी का अधिक कुशलता से उपयोग करके हम यह सुनिश्चित करने में मदद कर सकते हैं कि यहां बहुमूल्य संसाधन आने वाली पीडियों के लिए उपलब्ध हो अब एक ऐसी दुनिया की कल्पना करें जहां आप एक दिन जाकते हैं और नलों में कोई पानी नहीं बचा है यहां एक दरावना विचार है, है ना? लेकिन यहां एक संभावना है जिसका हम सामना कर रहे हैं अगर हम अभी कारवाई नहीं करते हैं पानी बचाने की यात्रा शुरू होती है कल्पना कीजिए अगर मैंने आपको बताया तो पचास सरल तरीके हैं जिनसे आप हर दिन पानी बचा सकते हैं एची ना लगता है, है ना? खेर, यहां सिर्फ एक फैसी विचार नहीं है यहां एक वास्तविक्ता है जिसे हम सभी गले लगा सकते हैं और यहां जल संरक्षन के महत्व को समझने के साथ शुरू होता है जैसा कि हम इस वीडियो के माध्यम से एक साथ यात्रा करते हैं हम अपने रोजमरा के जीवन में पानी के संरक्षन के पचास आसान और व्यावहारिक तरीकों को उजागर करने जा रही है यहां महत्वपूर्ण क्यों है? जल ही जीवन है यहां हमारे ग्रह का जीवन है जो सभी जीविद जीवों के अस्तित्व के लिए महत्वपूर्ण है फिर भी यहां एक संसाधन है जिसे हम अक्सर हलके में लेते हैं हम मेंसे कई लोग पानी की प्रचुर्ता के भ्रम के साथ रहते हैं लेकिन सच्चाई यहाँ है कि स्वच और ताजा पानी एक सीमित संसाधन है और लगातार बंती आबादी और जल्वायू परिवर्तन के साथ पानी की कमी दुन्या भर में एक महत्वपूर्ण मुद्दा बंती जा रही है तो हम एक अंतर कैसे बना सकते हैं इसका जवाब हमारी दैनिक आर्तों में नहित है हम में से कई अंजाने में हर दिन बहुत सारा पानी बरबाद करते हैं जिस तरह से हम अपने दानतों को ब्रश करते हैं उससे लेकर हम अपने कपड़े कैसे धोते हैं हमारे लिए पानी के संरक्षन के अंधिनत अफसर है कुंजी इन अफसरों के बारे में जागरुक होना और जागरुक विकल्प बनाना है जो पानी बचाने में मदद करती है लेकिन यहां अच्छी खबर है आपको एक अंतर बनाने के लिए एक जल वैज्ञानिक या परियावरन कार्य करता होने की आवशक्ता नहीं है इसके लिए बस थोड़ी सी माइंडफुलनेस और हमारी आद्टों को बदलने की इच्छा की आवशक्ता होती है और यही वह जगा है जहां हमारा विडियो आता है हम आपको पचास सरल तरीकों के माध्यम से मार्गदर्शन करने के लिए यहां हैं जिनसे आप हर दिन पानी बचा सकते हैं हम उन तक्नीकों का पता लगाएंगे जिन्हें आप आसानी से अपनी दिनचर्या में शामिल कर सकते हैं बाथरूम से रसोई तक, बगीचे से कपरे धोने के कमरे तक हम आपको दिखाएंगे कि कैसे छोटे बदलाव महत्वपूर्ण बचत का कारण बन सकते हैं न केवल पानी के मामले में, बल्कि पैसे और उर्जा के मामले में भी जन संदक्षन केवल पानी बचाने के बारे में नहीं है यह हमारे और आने वाली पीडियों के लिए एक स्थाई भविश्य बनाने के बारे में है यह एक अंदर बनाने के बारे में है एक समय में एक बून क्या आप इस जीवन प्रवर्तनकारी यारा में गोता लगाने के लिए तैयार है? पहले दस तरीके अपनी सुभा की दिनचर्या से शुरू करते हुए पानी बचाने के कई तरीके हैं आईए पहले 10 तरीकों में गोता लगाएं जो आप दिन के लिए अपने घर से बाहर निकलने से पहले कर सकते हैं सबसे पहले अपने स्नान को छोटा करने पर विचार करें यदि आप अपने स्नान के समय को केवल एक मिनट तक कम करते हैं तो आप 8 गैलन पानी बचा सकते हैं यह एक वर्ष में 2000 गैलन से अधिक है दूसरे अपने दान्तों को ब्रश करते समय नल को बंद करना एक छोटा सा बदलाव है जो एक बड़ा बदलाव ला सकता है आपके पानी के उप्यों को आधे तक कम कर सकते हैं चौथा कोशिश करें कि जब आप शेविंग कर रहे हो तो पानी को चलने न दे सिंग को थोड़ा सा भरना आपके शेविंग के लिए परियाप पानी प्रदान कर सकता है और इस प्रक्रिया में गैलन बचा सकता है पाजवा, दोहरे फ्लश शौचाले स्थापित करने पर विचार करें इन शौचालेों में दो फ्लश विकल्प है तरल कच्रे के लिए आधा फ्लश और ठोस कच्रे के लिए एक पूर्ण फ्लश जो पानी की एक महत्वपूर्ण मातरा को बचा सकता है छठा, अपनी कार को धोने के लिए नली के बजाए बालती का उप्योग करें इससे एक सौ गैलन पानी की बचत हो सकती है सात्वा, वाश्पी करण को कम करने के लिए अपने पौधों को सुबह जल्दी या देर शाम पानी दे नमबर आठ, अपने जाइवे या फुटपात को साफ करने के लिए नली के बजाए जाडू का उप्योग करने पर विचार करें एक नली एक मिनिट में आठ गैलन पानी का उप्योग कर सकती है नौवा, केवल अपनी वाशिंग मशीन और डिश्वाशर में पूर्ण भार चलाने की कोशिश करें यह प्रती भार 50 गैलन पानी बचा सकता है अंत में दस्वा तरीका फलो और सबजियों को धोने के लिए उप्योग किये जाने वाले पानी को इकठा करना है और अपने घर के पौधों को पानी देने के लिए इसका पुन उप्योग करना है बस अपनी सुभा की दिनचर्या में बदलाव करके आप हर दिन गैलन पानी बचा सकते हैं कलपना कीजिए कि अगर हम सभी इस कीमती संसाधन के संरक्षन के लिए अपना हिस्सा करते हैं तो हम क्या अंतर कर सकते हैं अगले 10 तरीके अपने दिन के बाकी हिस्सों में आगे बढ़ते हुए जल संरक्षन अभी भी प्रात्रमिक्ता हो सकती हैं आईए पानी बचाने के अगले 10 तरीकों के बारे में बात करें जिनमें से सभी आपके दैनिक दिनचर्या में मूल रूप से एकी कृत हो सकते हैं हमारी सूची में सबसे पहले पानी की बचत करने वाले डिश्वाशर में निवेश करना है इन मशीनों को पारंपरिक मॉडल की तुन्ना में कम पानी और उर्जा का उप्योग करने के लिए डिजाइन किया गया है यह सुनिश्चित करते हुए कि आप न केवल पानी बचा रही है बलकि अपने कारबन पच्चिन को भी कम कर रही है दूसरे अपने पौधों को सुबह जल्दी या देर शाम पानी देने पर विचार करें यह सरन स्विच पानी के वाश्पी करन को काफी कम कर सकता है यह सुनिश्चित करता है कि आपके पौधों को कम पानी के साथ अधिक हाइड्रेशन मिलता है तीसरा चलो हमारे कपड़े धोने की आदतों के बारे में सोचे अपने वाशिंग मशीन चलाने से पहले पूर्ण लोड होने तक प्रतीक्षा करें और जब आप ऐसा करते हैं तो उपलब्ध होने पर पर्यावरण के अनुकूल सेटिंग का विकल्प चुने चौथा अपने बगीचे के लिए एक स्मार्ट सिंचाई प्रणाली स्थापित करने पर विचार करें ये सिस्टम आपके पौधो को केवल आवश्चक होने पर पानी देने के लिए मौसम देता का उप्योग करते हैं बारिश या ठंडे तापमान के दौरान अनावश्चक पानी को रोकते हैं पाँचवा पानी का मीतर स्थापित करने पर विचार करें यहां आपको अपने पानी के उप्योग की निग्रानी करने और उन ख्षेत्रों की पहचान करने की अनुमती देगा जहां आप संभावित रूप से बचत कर सकते हैं छटे तरीके पर आगे बढ़ते हुए कम शौवर लेने की कोशिश करें अपने स्नान के समय को कुछी मिंटों तक कम करने से कई गैलन पानी बचाया जा सकता है साथवां अपने दान्तों को ब्रश करते समय या शेविंग करते समय नल बंद कर दें यहां एक छोटी सी कारवाई है लेकिन यहां हर बार चार गैलन पानी बचा सकता है आठवा, अपने जाइवे या आंगन को साफ करने के लिए नली के बजाए पानी की जाडू का उप्योग करने पर विचार करें पानी की जाडू सतों को साफ करने के लिए हवा और पानी के दबाव के सयोजन का उप्योग करती है पारम पर एक नली की तुन्ना में काफी कम पानी का उप्योग करती है नवा किसी भी लीग को ठीक करें जैसे ही आप उन्हें नोटिस करती है एक तपकता नल एक दिन में 15 गैलन तक पानी बरबाद कर सकता है और अंत में दस्वां यदि आपके पास स्विमिंग पूल है तो पूल कवर का उप्योग करें यह पानी के वाशपी करन को कम करेगा और आपके पूल को भी साफ रखेगा जिससे लगातार रिफिल की आवशक्ता कम हो जाएगी याद रखें पानी बचाना सिर्फ एक कार्य नहीं है या एक जीवन शैली है इन में से प्रत्ते कदम चाहे वे कितने भी छोटे क्यों ना लगे हमारे बहुमूल्य जर संसाधनों के संरक्षन के लिए एक बड़े वैश्विक प्रयास में योगदान देते हैं जाने के तीस और तरीके क्या तुम अभी भी मेरे साथ हो आएए पानी के संरक्षन के और तरीकों में गोता लगाए चलो अपने घरों से शुरू करते हैं क्या आप जानते हैं कि लीक नल जिसे आप अपने बाथरूम में अन्देखा कर रही है खेर यहां उच्च समय है कि आप इसे ठीक करें यहां तक कि एक छोटा सा रिसाव एक दिन में तीन गैलन पानी बरबाद कर सकता है यहां एक वर्ष में एक हजार गैलन से अधिक है इसके बाद अपने कपरे धोने के तरीके पर विचार करें यदि आप वाशिंग मशीन चलाने से पहले पूर्ण भार होने तक इंतजार करते हैं तो आप पानी की एक महत्वपूर्ण मात्रा बचा सकते हैं रसोई में आगे बढ़ते हुए क्या आप जानते हैं कि गर्म पानी के नीचे चलाने के बजाए रात भर फ्रिज में भोजन को डीफ्रॉस्ट करने से गैलन पानी भी बचाया जा सकता है और फ्रिज की बात करें तो पानी थंडा होने तक नल चलाने की बजाए वहां पीने के पानी का जग रखें कि आपको आश्चर्य होगा कि आप कितना संदक्षित कर सकते हैं आईए अब जीवन शैली विकल्पों पर अपना ध्यान के इंद्रित करें कम पानी वाले खाद्य पदार्थ खाने का विकल्प चुनें क्या आप जानते हैं कि केवल एक पाउंड गोमांस का उत्पादन करने क के लिए दो हजार गैलन से अधिक पानी लगता है यहां बहुत पानी है क्या आप कॉफी के प्रश्चन सकth ayak आपको यहाँ जानकर आश्चर्य हो सकता है, कि सिर्फ एक कप के लिए आवशत कौफी बीन्स को विख्षित करने और संसाधित करने के लिए 37 गैलन पानी लगता है शायद यह चाय पर स्विच करने का समय है, जिसके लिए काफी कम पानी की आवशकता होती है और यहां आपके बीच फैशन के प्रती जागरुक लोगों के लिए एक टिप है, कम खरीदे, अच्छी तरह से चुने और इसे अंतिम बनाएं फैशन उद्योग एक प्रमुक जल उपहुकता है एक सूती टी-शर्ट का उतपादन करने के लिए लगभग 700 गैलन पानी की आवशक्ता होती है अपना खुद का भोजन उगाना भी पानी बचाने का एक शांदार तरीका हो सकता है घर में उगाए जाने वाले फलो और सबजियों को वानिजिक खेतों पर उगाए जाने वाले फलो की तुन्ना में कम पानी की आवशक्ता होती है अंत में जल सन्रक्षन के बारे में शब फैलाना याद रखें अपने दोस्तों, परिवार और सहकर्मियों को अपने दैनिक दिंचर्या में ये छोटे बदलाव करने के लिए प्रोचसाहित करें आप देखते हैं पानी बचाना बड़े बलिदान करने के बारे में नहीं है यह छोटे बदलाव करने के बारे में हैं जो समय के साथ जुणते हैं याद रखें हर बूंड माइने रखती है अंतिम 20 तरीके और अंत में पानी बचाने के अंतिम 20 तरीके एक आईए अपने कार्य स्थल पर जन सन्रक्षन परियोजना शुरू करने पर विचार करें पानी कुशल उपकरणों को स्थाफित करने जैसे छोटे बदलाव एक बड़ा अंतर बना सकते हैं दूसरा अपने कार्याले को कागज रहित होने के लिए प्रोच्साहित करें चौथा वर्षा जल संचन पर विचार करें यहां एक महान सामुदाइक परियोजना हो सकती है और एकत्रित पानी का उपयोग बागवानी या सफाई के लिए किया जा सकता है पाँच अपने ड्राइववे और फुटपात को साफ करने के लिए नली के बजाए जाड़ों का उपयोग करें च्छा सूखा प्रतिरोधी पौधे लगाएं इन पौधों को कम पानी की आवशक्ता होती है और अकसर उतने ही सुन्दर होते हैं साथ, मनोरंजक पानी के खिलोनों से बचे जिन्हें पानी की निरंतर धारा की आवशक्ता होती है आठ, एक वानिजिक कार धोने का उपयोग करें जो पानी को रिसाइकल करता है नौ, अपनी स्थानिय सरकार को जन सनरक्षन को विक्सित करने और बढ़ावा देने के लिए प्रोचसाहित करें दस, यदि आप एक व्यवसाई के मालिक है तो सुनश्चित करें कि यहाँ पानी कुशल है जारह, बच्चों में जन सनरक्षन को बढ़ावा देना आखिरकार, वे भविश है बारह, यदि आप एक शिक्षक है तो अपने पाठों में जन सनरक्षन को शामिल करें तेरह, अपने याड को बदलने पर विचार करें यहाँ एक प्रकार का भूनिर्मान है जो पूरक पानी की आवशक्ता को कम या समाप करता है 14. वाश्पी करण को कम करने के लिए एक पूल कवर का उप्योग करें 15. सामदाई केंद्रों में पानी की बचक करने वाले उपकरण स्थापित करें 16. वाशिंग मशीन और डिश्वाशर केवल तभी चलाएं जब वे भरे हुए हो 17. एक वानिजिक लॉंड्रोमैट का उप्योग करने पर विचार करें जो पानी को रिसाइकल करता है 18. कच्रा निप्तान का सैयम से उप्योग करें 19. अपने पानी के पाइप को इंसुलेट करें 19. आपको गर्म पानी तेजी से मिलेगा और गर्म होने पर पानी बर्बाद करने से बचेंगे 20. और बीस्वाँ सोशल मीडिया के माध्यम से जल संरक्षन के लाभू को बढ़ावा देना 20. आप देखते हैं जल संरक्षन केवल एक व्यक्ति की जिन्मेदारी नहीं है यह एक सामोहिक प्रयास है 21. सामोहिक कारवाई की शक्ति कल्पना कीजिए कि अगर हम सभी सामोहिक रूप से पानी के संरक्षन के लिए कदम उठाते हैं तो क्या प्रभाव होगा 21. एक शक्तिशाली बयान है ना सामोहिक कारवाई की सुंदर्ता यह है कि यह छोटे से छोटे प्रयासों को परिवर्तन के ज्वार में बदल सकती है यह एक शक्तिशाली नदी की तरह है जो अंगिनत छोटी बूंदों से बनी है चित्र यह है यदि इस ग्रह पर हर व्यक्ति प्रती दिन सिर्फ एक गैलन पानी बचाता है तो हम एक ही दिन में साथ बिलियन गैलन से अधिक बचाएंगे यह दस हजार से अधिक ओलंपिक आकार के स्विमिंग पूल भरने के लिए परियाप्थ है एक साल में यह लगभग तीन च्रिलियन गैलन पानी की बचत करेगा क्या आप अपने दिमाग को इसके चारो और लपेट सकते हैं यह वास्तव में चौका देने वाला है लेकिन गैलन पर क्यों रुखते हैं अगर हम सभी ने इस वीडियो में चर्चा की गई पानी को बचाने के पचास आसान तरीक करने वाले हर किसी के बारे में नहीं है यह हर किसी के बारे में है कि वे क्या कर सकते हैं हम सभी के पास अलग-अलग जीवन शैली अलग-अलग जरूरते और संरक्षन करने की अलग-अलग शमताएं हैं हम में से कुछ पानी की बचत करने वाले उपकरन स्थापित कर सकते हैं अन्य लोग कम शौवर की आदग बना सकते हैं और अन्य ग्रेवाटर का पुन उप्यो करने के तरीके पा सकते हैं। कुझी यहा है कि हम सभी कुछ करते हैं। और याद रखें, सामोहिक कारवाई एक बार की बात नहीं है। यहां मानसिक्ता में बदलाव है, यहां बदलाव है कि हम अपने जल संसाधनों को कैसे देखते हैं और महत्व देते हैं। यहां जल संरक्षन को हमारे दैनिक जीवन का हिस्सा बनाने के बारे में हैं नकी केवल जाच करने के लिए एक बॉक्स। तो आए हम सभी इस मिशन में हाथ मिलाएं। चलो हर बॉन्द की गिंती करते हैं। आए बदलाव की एक लहर बनाएं जो आने वाली पीडियों के लिए गुणजेगी। अब अपनी जीवन शैली में भारी बदलाव करने की आपकी बारी है। क्या आप चुनौती के लिए तैयार है। उपाय याद रखें, बचाई गई हर बून्द एक स्थाई भविश्य में योगदान देती है। हम में जो यात्रा शुरू की है, वह केवल व्यक्तियों के रूप में हमारे बारे में नहीं है, बल्कि हमारे ग्रह के प्रती हमारी सामुहिक जिम्मेदारी के बारे में है। हम में से हर एक के पास एक अंतर बनाने की शक्ति है। एक भविश्य को आकार देने के लिए जहां पानी हमारा सबसे कीमती संसाधन, मूल्यवान और संरक्षित है। तो आईए इन पचास आसान पानी की बचचत के तरीकों को अभ्यास में लाएं। यहां सब कुछ एक बार में करने के बारे में नहीं है, बलकि कहीं से शुरू करने एक समय में एक कदम उठाने के बारे में हैं। हर प्रयास माइने रखता है, चाहे वह कितना भी छोटा क्यों न लगे। और हमें यहां नहीं भूलना चाहिए, परिवर्तन की शक्ती हमारे साथ नहीं रुखती है। इस वीडियो को अपने दोस्तों, अपने परिवार, अपने समुदाय के साथ साजह करें। इस बारे में शब्द फैलाईं की हमारे रोजमर्णा के जीवन में पानी को बचाना कितना सरल हो सकता है। दूसरों को इस आवशक प्रयास में शामिल होने के लिए प्रेरित करें। एक साथ चलो एक अंतर बनाते हैं। क्योंकि हर बून्द माइने रखती है। देखने के लिए धन्यवाद त्रिप्या इस चैनल की सदस्य ताले और इस तरह के जानकारी पूर्ण विडियो देखने के लिए घंटी बटन दबाना न भूले।